हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज की इस क्लास में हम आपको पढ़ाएंगे व्यावसायिक निर्देशन, Vocational Guidance के बारे में। स्टार्ट करते हैं व्यावसायिक निर्देशन के प्रत्यय से। व्यावसायिक निर्देशन के आशय पर वर्ष 1924 में नेशनल Vocational Guidance एसोसिएशन के द्वारा आलेख किया गया। इस एसोसिएशन ने अपनी रिपोर्ट में व्यावसायिक निर्देशन को परिभाषित करते हुए लिखा है कि व्यवसाय निर्देशन के व्यवसाय को चुनने, उसके लिए तैयार करने, उसमें प्रवेश करने तथा उसमें विकास करने हेतु सूचना देने, अनुभव देने तथा सुझाव देने की प्रक्रिया है। व्यावसायिक निर्देशन को परिभाषित करते हुए लिखा गया है कि व्यवसाय निर्देशन के व्यवसाय को चुनने, उसके लिए तैयार करने, उसमें प्रवेश करने तथा उसमें विकास करने हेतु सूचना देने, अनुभव देने तथा सुझाव देने की प्रक्रिया है। किसमें बताया गया है? व्यावसायिक निर्देशन के आशय पर वर्ष 1924 में नेशनल Vocational Guidance एसोसिएशन के द्वारा आलेख किया गया। इस एसोसिएशन ने अपनी रिपोर्ट में व्यावसायिक निर्देशन को परिभाषित करते हुए लिखा है कि व्यवसाय निर्देशन के व्यवसाय को चुनने, उसके लिए तैयार करने, उसमें प्रवेश करने तथा उसमें विकास करने हेतु सूचना देने, अनुभव देने तथा सुझाव देने की प्रक्रिया है। इस परिभाषा से पूर्व क्या हुआ, 1908 में फ्रैंक पार्सन्स के द्वारा अपनी एक रिपोर्ट में निर्देशन शब्द का प्रयोग किया जा चुका था, परंतु निर्देशन के व्यावसायिक पक्ष को उनके द्वारा परिभाषित करने को कोई प्रयास नहीं किया गया। ठीक है, इस प्रकार व्यावसायिक निर्देशन को परिभाषित करने के उपरोक्त प्रयास को ही सर्वप्रथम प्रयास के रूप में स्वीकार कर लिया गया। इसमें यह बताया गया है कि इस परिभाषा से पूर्व जो परिभाषा दी गई है उस परिभाषा से पूर्व 1908 में फ्रैंक पार्सन्स ने के द्वारा अपनी एक रिपोर्ट में निर्देशन शब्द का उपयोग किया गया था, परंतु निर्देशन के व्यावसायिक पक्ष को उनके द्वारा परिभाषित करने का कोई प्रयास नहीं किया गया। इस प्रकार जो व्यावसायिक निर्देशन की परिभाषित परिभाषित करने के उपरोक्त प्रयास को ही सर्वप्रथम प्रयास मान लिया गया। कई विद्वानों के समन्वित प्रयास को इस परिभाषा के माध्यम से अभिव्यक्त कर दिया गया। यही कारण है कि वर्ष 1937 में इस एसोसिएशन के द्वारा दूसरी परिभाषा में प्रस्तुत की गई। इसमें प्रस्तुत परिभाषा है कि व्यावसायिक निर्देशन एक प्रक्रिया है जो व्यवसाय चयन, इसके हेतु तैयार होने में, इसमें प्रवेश करने में तथा उसमें दक्षता प्रदान करने में सहायता देती है। इसका मुख्य उद्देश्य जीविका निर्माण तथा निर्णय लेने में सहायता करने से है। यह निर्णय तथा इच्छाएं व्यावसायिक समायोजन का उद्देश्य संतोषजनक रूप से पूरा करती हैं। 1937 में जो डेफिनेशन थी दूसरी वाली, उसमें यह बताया गया कि जो व्यावसायिक निर्देशन एक प्रक्रिया है जो व्यवसाय चयन, इसके हेतु तैयार होने से, इसमें प्रवेश करने में तथा उसमें दक्षता प्राप्त करने में सहायता देती है। इसका मुख्य उद्देश्य जीविका निर्माण तथा निर्णय लेने में सहायता करने से है और यह निर्णय तथा इच्छाएं जो है वो व्यावसायिक समायोजन का उद्देश्य संतोषजनक रूप से पूरा करती हैं। अब अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने व्यावसायिक निर्देशन के आशय को स्पष्ट किया है और इस इस संगठन के अनुसार, किस संगठन के अनुसार? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार जो कि 1949 में आया था, उसके अनुसार व्यावसायिक निर्देशन की डेफिनेशन दी गई है कि व्यावसायिक निर्देशन व्यक्तियों के गुणों एवं व्यवसाय के अवसरों के साथ उनके संबंध को ध्यान में रखते हुए व्यक्ति को व्यवसाय के चयन एवं उसकी प्रगति में आने वाली समस्याओं के सुलझाने में प्रदान की जाने वाली सहायता को कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के द्वारा व्यावसायिक निर्देशन के आशय को स्पष्ट किया गया और उन, उनके अनुसार बताया गया कि जो व्यावसायिक निर्देशन है वो व्यक्तियों के गुणों एवं व्यवसाय के अवसरों के साथ उनके संबंध को ध्यान में रखते हुए व्यक्ति को व्यवसाय के चयन एवं उसकी प्रगति में आने वाली समस्याओं के सुलझाने में प्रदान की जाने वाली सहायता को कहते हैं। डोनाल्ड सुपर ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि किसी व्यक्ति को अपने एवं व्यवसाय क्षेत्र के बीच अपनी भूमिका का समग्र एवं पर्याप्त चित्र बनाने, उसे स्वीकार करने, वास्तविक स्थिति के मध्य इस अवधारणा की जांच करने एवं उसे स्वयं के संतोष तथा समाज के लाभ हेतु वास्तविकता में बदलने की सहायता प्रदान करने के उपक्रम को व्यावसायिक निर्देशन कहते हैं। डोनाल्ड सुपर ने कहा, किसी व्यक्ति को अपने एवं व्यवसाय क्षेत्र के बीच अपनी भूमिका का समग्र एवं पर्याप्त चित्र बनाने, उसे स्वीकार करने, वास्तविक स्थिति के मध्य इस अवधारणा की जांच करने एवं उसे स्वयं के संतोष तथा समाज के लाभ हेतु वास्तविकता में बदलने की सहायता प्रदान करने के उपक्रम को व्यावसायिक निर्देशन कहते हैं। सुपर द्वारा दी गई उपरोक्त परिभाषा का यदि विश्लेषण किया जाए तो यह स्पष्ट हो जाता है कि उपरोक्त परिभाषा में व्यावसायिक निर्देशन के सभी पक्षों को ध्यान में न रखकर इसके कार्यों पर अधिक बल दिया गया है। जो डोनाल्ड सुपर ने डेफिनेशन दी है, अगर उस डेफिनेशन को पूरी तरह से अगर विश्लेषण किया जाए तो उसमें यह स्पष्ट हो जाता है कि व्यावसायिक निर्देशन में सभी पक्षों को ध्यान में न रखकर लेकिन इसके कार्यों पर अधिक बल दिया गया है। पक्षों को ध्यान में न रखकर इसके कार्यों पर अधिक बल दिया गया है। सुपर ने स्वयं भी इस प्रक्रिया को दोषपूर्ण स्वीकार करते हुए इसका आलोचनात्मक विश्लेषण किया है। अब मायर्स के अनुसार व्यावसायिक निर्देशन क्या है? मायर्स के अनुसार व्यावसायिक निर्देशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से मानव में निहित शक्तियों को संचित एवं सुरक्षित रखा जा सकता है। व्यावसायिक निर्देशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से मानव में जो निहित शक्तियां हैं, मानव के अंदर जो निहित शक्तियां हैं उसको संचित रखा जा सकता है और सुरक्षित रखा जा सकता है। उनके शब्दों में व्यवसाय निर्देशन मुख्य रूप से वह प्रक्रिया है जो युवावस्था की प्रकृति, क्षमताओं तथा विद्यालय में प्रदत्त प्रशिक्षण को संकलित करती हैं। यह इन सबसे अधिक मूल्यवान मानवीय संसाधनों का, का संकलन, उसका उस स्थान का उपयोग करने में सहायता करती हैं जहां पर वह अधिक कल्याण कर सकें। व्यावसायिक निर्देशन की विशेषताओं के बारे में पढ़ते हैं। निर्देशन की उपरोक्त सभी परिभाषाओं का अध्ययन करने के उपरांत इसकी कुछ विशेषताएं स्पष्ट होती हैं कि जो इसकी विशेषताएं हैं वो इन इन परिभाषाओं से ही रिलेटेड हैं। फर्स्ट है, व्यवसाय निर्देशन के माध्यम से व्यक्ति के व्यक्ति में संबंध से स्पष्ट बोध विकसित किया जा सकता है। इसके आधार पर व्यक्ति को यह ज्ञात हो जाता है कि उसका वास्तविक स्वरूप क्या है। सेकंड पॉइंट है कि व्यावसायिक निर्देशन के आधार पर कार्य के स्वरूप एवं कार्य से संबंधित व्यक्तियों के संबंध में जानकारी प्राप्त होती है। थर्ड पॉइंट है कि व्यावसायिक निर्देशन एक प्रक्रिया है। विभिन्न उद्देश्यों, साधनों, प्रविधियों आदि को समन्वित रूप से ध्यान में रखकर इस प्रक्रिया को संपन्न किया जाता है। फोर्थ है, व्यावसायिक निर्देशन की प्रक्रिया के आधार पर व्यक्ति की योग्यताओं, सफलताओं, रुचियों, प्रेरणाओं आदि के संबंध में जानकारी प्राप्त की जा सकती है। ठीक है। फिफ्थ पॉइंट है कि व्यावसायिक निर्देशन के लिए आवश्यक जानकारी, दक्षता, योग्यता आदि के संबंध में सूचनाएं एकत्र की जाती हैं। ठीक है। इस प्रकार संक्षेप में व्यावसायिक निर्देशन के अंतर्गत व्यक्ति एवं व्यवसाय दोनों का ही समान रूप से अध्ययन एवं मूल्यांकन किया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि व्यावसायिक निर्देशन के अंतर्गत किसका समान रूप से अध्ययन व मूल्यांकन किया जाता है, तो व्यक्ति और व्यवसाय, व्यक्ति एवं जो व्यवसाय है दोनों का ही समान रूप से अध्ययन एवं मूल्यांकन किया जाता है। इसका प्रमुख उद्देश्य किसका? व्यावसायिक निर्देशन का प्रमुख उद्देश्य है व्यावसायिक समायोजन की योग्यता का विकास करना तथा मानव की शक्ति के यथेष्ट उपयोग द्वारा समाज की अर्थव्यवस्था के संचालन में सहायता प्रदान करना। क्वेश्चन अगर आ जाए कि व्यावसायिक जो व्यावसायिक निर्देशन है उसका प्रमुख उद्देश्य क्या है, तो व्यावसायिक समायोजन की योग्यता का विकास करना तथा मानव की शक्ति के यथेष्ट उपयोग द्वारा समाज की अर्थव्यवस्था के संचालन में सहायता प्रदान करना। अब हम पढ़ते हैं व्यावसायिक निर्देशन की आवश्यकता। व्यक्तिगत भिन्नताओं एवं व्यवसाय की विविधता के कारण व्यावसायिक निर्देशन की प्रक्रिया का उपयोग करना अत्यंत आवश्यक है। व्यावसायिक निर्देशन की आवश्यकता को निम्न बिंदुओं से स्पष्ट किया जा सकता है। व्यावसायिक निर्देशन की आवश्यकताओं का वर्णन इस प्रकार है। पहला है व्यक्तिगत भिन्नताओं की दृष्टि से। व्यक्तिगत भिन्नता के सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति में निहित योग्यताएं, क्षमताएं, रुचि, अभिरुचि आदि भिन्न भिन्न होती हैं। मतलब इसमें यह बताया गया है कि प्रत्येक व्यक्ति जो है वो एक दूसरे से भिन्न होता है, तो उसकी जो योग्यताएं होंगी, क्षमताएं होंगी, उसकी जो रुचि होगी वो भी एक दूसरे से भिन्न होगी। किसी ना किसी रूप में प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे से भिन्न होता है। इस विभिन्नता की समुचित जानकारी प्राप्त किए बिना यह संभव नहीं है कि व्यक्ति की अभिरुचि, भावी प्रगति अथवा व्यावसायिक अनुकूलता के संबंध में निश्चित कथन किया जा सके। किसी भी व्यवसाय की अनुकूल व्यक्तियों का चयन करने से पूर्व व्यक्तिगत विभिन्नताओं के स्तर एवं स्वरूप की जानकारी आवश्यक है, क्योंकि प्रत्येक व्यवसाय के लिए कुछ विशेष योग्यताओं वाले व्यक्ति की आवश्यकता होती है। इसमें यह बताया गया है कि प्रत्येक व्यवसाय के लिए अलग-अलग विशेषताओं वाले व्यक्ति की आवश्यकता होती है। तो पहले हम उस व्यक्ति की विभिन्नताओं को जानें कि व्यक्ति में किस क्षेत्र में इंटरेस्ट है। जिस क्षेत्र में उस व्यक्ति का इंटरेस्ट होगा उस व्यक्ति को उसी व्यवसाय में भेजा जाएगा जिस क्षेत्र में उसकी आवश्यकता है, तभी वो व्यक्ति प्रगति कर सकता है। सेकंड है व्यावसायिक भिन्नता की दृष्टि से। प्राचीन समय में देश की अधिकांश जनता कृषि व्यवसाय के माध्यम से ही अपनी जीविकोपार्जन की समस्या का समाधान कर लेती थी। समाज की आवश्यकताएं भी उस समय सीमित थी तथा जनसंख्या का घनत्व अपेक्षाकृत कम था। संयुक्त परिवार प्रथा के कारण एक परिवार के सदस्यों को एक स्थान पर रहकर अधिकाधिक अर्थोपार्जन का अवसर सुलभ रहता था, परंतु जनसंख्या की तीव्र गति से होती वृद्धि, आवश्यकताओं में वृद्धि, औद्योगिकरण एवं नगरीकरण आदि के फलस्वरूप अनेक नवीन प्रकार के उद्योगों, व्यवसाय व्यवसायों की आवश्यकता का अनुभव किया जाने लगा। शीघ्र ही विभिन्न प्रकार की प्रकृति वाले व्यवसायों का उदय हो गया और स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत अल्पकाल में ही अनेक व्यवसाय संचालित हो गए। अतः विद्यालय स्तर पर ही यह आवश्यक समझा जाने लगा कि शिक्षार्थियों को उनकी अभिरुचि के अनुसार विषयों के चयन में सहायता प्रदान की जाए, जिससे शिक्षा और व्यवसाय अथवा शैक्षिक उपलब्धि एवं जीविकोपार्जन से संबंधित अपेक्षाओं में समन्वय स्थापित किया जा सके। व्यावसायिक निर्देशन द्वारा विद्यार्थियों को उनकी रुचियां, कौशलों, योग्यताओं, अभिरुचि आदि के संबंध में जानकारी प्रदान की जा सकती है। इसमें यह बताया गया है कि व्यावसायिक निर्देशन के द्वारा कि जो विद्यार्थी है वो किस किस विषय में रुचि ले रहा है, किस विषय में उसका कौशल है, कौन सी उसमें योग्यता है, अभिरुचि है आदि के संबंध में भी जानकारी प्रदान की जाती है। थर्ड पॉइंट है समाज की परिवर्तित दशाएं। समाज की पारिवारिक, आर्थिक, धार्मिक आदि आदि विभिन्न दशाओं में आज पर्याप्त अंतर आ चुका है। एक समय था जब व्यक्ति की योग्यताओं, व्यक्ति के अस्तित्व एवं परोपकार की दृष्टि से किए जाने वाले कार्यों को महत्व दिया जाता था, लेकिन वर्तमान समाज की परिस्थितियां सर्वथा भिन्न हैं। आज व्यक्ति के स्तर, धन, भौतिक साधनों की अधिक महत्व दिया जाता है। मतलब पहले व्यक्ति जो परोपकार की दृष्टि से कोई कार्य कर देता था तो उसको महत्व दिया जाता था, लेकिन आज के समय में जिस व्यक्ति के पास धन है, भौतिक संसाधन है, उसको, उस व्यक्ति को अधिक महत्व दिया जाता है। अपने पड़ोस संबंधियों एवं परिचित जनों से सम्मान प्राप्त करने के लिए आज यह आवश्यक है। अगर आपको अपने जो पास पड़ोस के लोग हैं, संबंधी हैं, परिचित हैं, उनसे सम्मान प्राप्त करना है तो आपके पास धन होना चाहिए आज के समय में, भौतिक संसाधन होने चाहिए और व्यक्ति का रहन सहन का स्तर संतोषजनक हो, तभी आपके जो पास पड़ोस से अच्छे संबंध रह सकेंगे। जो परिचित गण हैं, मतलब जो आपके रिलेटिव्स हैं, उनसे भी आपके अच्छे संबंध रह सकेंगे जब आपके पास धन होगा, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि एवं सीमित अवसरों की उपलब्धता के कारण सर्वत्र एक प्रतिस्पर्धा का वातावरण भी उत्पन्न हो गया है। इस वातावरण में भी उन्हीं व्यक्तियों को आज सफल माना जाता है जो भौतिक दृष्टि से अपेक्षाकृत आगे हैं। तो आजकल के दौर में उन्हीं व्यक्तियों को सफल माना जा रहा है जो भौतिक दृष्टि से अपेक्षाकृत आगे हैं, ठीक है। इस प्रकार के वातावरण में व्यक्ति का मानसिक एवं भौतिक संतुलन बनाए रखने के लिए यह अत्यंत आवश्यक है कि उसे उपयुक्त व्यवसाय का चयन करने करके उसमें प्रगति का अवसर प्रदान किया जाए। इस दिशा में व्यावसायिक निर्देशन विशेष रूप में सहायक सिद्ध हो सकता है। चौथा पॉइंट है मानवीय क्षमताओं का वांछित उपयोग करने हेतु। समाज अथवा राष्ट्र को प्रगति के लिए यह अत्यंत आवश्यक है कि मानवीय क्षमताओं का समुचित प्रयोग किया जाए। प्रगति की दौड़ में आज जितने भी राष्ट्र अग्रणी हैं उनकी सफलता का एक प्रमुख रहस्य यह भी है कि उन देशों में व्यक्ति की क्षमताओं का समुचित उपयोग किया जाता है। हमारे यहाँ व्यक्ति की योग्यता का जो सही मूल्यांकन है वो प्रायः नहीं हो पाता है। योग्यता एवं व्यावसायिक अवसर अवसर में अंतर इस सीमा तक है कि जिन व्यक्तियों को मात्र एक लिपिक के रूप में कार्य करना चाहिए था वह अवसर बना दिए जाते हैं और जो अधिकारी होने चाहिए थे वह मात्र लिपिक के रूप में जीविकोपार्जन कर रहे हैं। रिश्वत, सिफारिश, जातिवाद, वर्गवाद, मूल्या मूल्यांकन की अनुमति, कसौटियों आदि अनेक प्रकार इस प्रकार की दुरावस्था के लिए उत्तरदायी हैं। और भ्रष्टाचार जो है वो ऊपर से नीचे तक व्याप्त है। इन सभी व्यवसाय के लिए समाज मुख्य रूप से दोषी है। फिफ्थ पॉइंट है व्यावसायिक प्रगति हेतु आवश्यक। व्यावसायिक निर्देशन का महत्व केवल किसी व्यवसाय में प्रविष्ट होने की पुष्टि से ही नहीं, वन व्यवसाय में निरंतर प्रगति करने की दृष्टि से भी है। व्यावसायिक निर्देशन के द्वारा यह जानकारी प्राप्त की जाती है कि अपनी कार्य क्षमता का विस्तार किस किस प्रकार किया जाए, किसी व्यवसाय में सफल होने के लिए किस प्रकार के व्यक्तित्व की आवश्यकता है तथा इस प्रकार के व्यक्तित्व का निर्माण किस प्रकार किया जाए। इसी प्रकार किसी व्यवसाय से संबंधित जानकारी एवं कौशलों के विकास में सहायक व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रशिक्षण केंद्रों आदि से संबंधित सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। इसमें यह बताया गया है कि व्यावसायिक निर्देशन के द्वारा यह जानकारी प्राप्त की जाती है कि अपनी कार्य क्षमता का विस्तार जो है वो हम किस प्रकार करें, किसी व्यवसाय में सफल होने के लिए किस प्रकार के व्यक्तित्व की आवश्यकता है तथा इस प्रकार के व्यक्तित्व का निर्माण हम कैसे करें। इसी प्रकार किसी व्यवसाय से संबंधित जानकारी एवं कौशलों के विकास में सहायक व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्रों आदि से संबंधित सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। सिक्स पॉइंट है स्वास्थ्य को बनाए रखने की दृष्टि से। स्वास्थ्य का जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में समान रूप से महत्व होता है।
मतलब अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपका स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए, ठीक है। इसलिए बताया गया है कि स्वास्थ्य का जो जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में समान रूप से महत्व होता है। किसी व्यवसाय में निरंतर निपुणता अथवा वांछित कार्यक्षमता के साथ कार्य करना भी केवल उसी परिस्थिति में संभव हो सकता है जब व्यवसाय में लगे कार्मिकों का स्वास्थ्य संतोषजनक हो। स्वास्थ्य को बनाए रखने से वृत्तिक संतोष का विशेष महत्व है तथा यह तभी संभव है जब प्रत्येक व्यक्ति को अपनी योग्यताओं एवं क्षमताओं के अनुकूल व्यवसाय का अवसर प्राप्त हो। उदाहरण के लिए घड़ी साजी, कंपोजिट, प्रूफ रीडिंग जैसे कार्यों में नेत्र संचालन एवं नेत्रों की गतिविधि के नियंत्रण का अधिक महत्व होता है। अतः यह आवश्यक है कि इन कार्यों को करने वाले व्यक्तियों की नेत्र शक्ति सामान्य हो। निर्देशन के द्वारा व्यक्ति की शारीरिक प्रणाली के अध्ययन के आधार पर यह सुझाव किए जा सकते हैं कि किस व्यक्ति को किस व्यवसाय में जाना चाहिए। मतलब जिस व्यक्ति को जिस क्षेत्र में इंटरेस्ट है उस व्यक्ति को उसी क्षेत्र में जाना चाहिए। यही व्यावसायिक निर्देशन बताता है कि व्यक्ति जो है वो अपनी क्षमताओं, योग्यताओं को पहचान ले और उसे किस क्षेत्र में जाना है वो जा सके और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सके। सेवंथ पॉइंट है पारिवारिक एवं व्यावसायिक जीवन में सामंजस्य स्थापित करने की दृष्टि से व्यक्ति के व्यावसायिक एवं पारिवारिक जीवन का परस्पर घनिष्ठ संबंध होता है। परिवार में घटित होने वाली घटनाएं एवं समस्याएं जिस प्रकार व्यावसायिक जीवन को प्रभावित करती हैं, उसी व्यावसायिक क्षेत्र से संबंधित सफलताएं एवं असफलताएं पारिवारिक जीवन पर प्रभाव डालती हैं। प्रायः यह देखने को आता है कि जो व्यक्ति अपने पारिवारिक जीवन में सुख एवं संतोष की अनुभूति कर रहे हैं वह व्यावसायिक जीवन को भी शांत, सौम्य एवं संतुलित ढंग से व्यतीत करते हैं। इसमें यह बताया गया है कि जो व्यक्ति अपने पारिवारिक जीवन, जो उनकी फैमिली लाइफ है, उसको बहुत अच्छे से सुख एवं संतोष की अनुभूति कर रहे होते हैं उस जीवन में, तो वो व्यक्ति जो व्यावसायिक जीवन होता है उसको भी बहुत ही शांत, सौम्य एवं संतुलित ढंग से व्यतीत करते हैं। निर्देशन के माध्यम से इन समस्याओं का समन्वित रूप से समाधान करने में व्यक्ति को सहायता प्रदान की जा सकती है। इस प्रकार जो शैक्षिक निर्देशन के उपरांत व्यावसायिक निर्देशन का भी व्यक्ति के जीवन में विशेष महत्व है। मतलब केवल शैक्षिक निर्देशन ही नहीं है जो जो व्यक्ति के जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जबकि जो व्यावसायिक निर्देशन है कि व्यक्ति को आगे क्या करना है, किस क्षेत्र में जाना है, अपनी योग्यताओं को कैसे पहचाने और उस क्षेत्र में जाए, इसके लिए भी व्यावसायिक निर्देशन आवश्यक है। तो शैक्षिक निर्देशन के उपरांत व्यावसायिक निर्देशन का ज्ञान होना चाहिए। तो व्यावसायिक निर्देशन का व्यक्ति के जीवन में विशेष महत्व होता है। वस्तुतः व्यावसायिक निर्देशन के अभाव में ना तो व्यक्ति के जीवन में समुचित सामंजस्य स्थापित किया जा सकता है और ना ही शैक्षिक उपलब्धियों का वांछित उपयोग ही संभव हो सकता है। मतलब आपने शिक्षा तो ग्रहण कर ली, लेकिन आप किसी व्यवसाय, अपनी योग्यताओं को नहीं पहचान पा रहे कि आपको किस क्षेत्र में जाना है, तो आप अपने जीवन में सामंजस्य स्थापित नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आगे बढ़ने के लिए आपको व्यावसायिक निर्देशन की आवश्यकता होगी। तो आज की क्लास में हमने क्या-क्या पढ़ा?
आज की क्लास में हमने पढ़ा व्यावसायिक निर्देशन के प्रत्यय के बारे में, व्यावसायिक निर्देशन के बारे में पढ़ा हमने, उसकी विशेषताओं के बारे में पढ़ा, व्यावसायिक निर्देशन की आवश्यकताओं के बारे में पढ़ा कि व्यावसायिक निर्देशन की आवश्यकता किस किस क्षेत्र में होती है, ठीक है, किस दृष्टि से होती है। तो हमने ये भी पढ़ा कि व्यक्तिगत भिन्नताओं की दृष्टि से होती है, व्यावसायिक भिन्नता की दृष्टि से होती है, समाज की परिवर्तित दशाएं, व्यावसायिक प्रगति हेतु आवश्यक, पारिवारिक एवं व्यावसायिक जीवन में सामंजस्य स्थापित करने की दृष्टि से भी किसका महत्व होता है, व्यावसायिक निर्देशन की आवश्यकता का महत्व होता है। नेक्स्ट क्लास में हम व्यावसायिक निर्देशन के उद्देश्य के बारे में पढ़ेंगे। बीएड एंड CTET की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।